Hello, my name is Ved and I welcome you to Program Your Mind. आज लाइफ विजडम सीरीज़ में मैं आपके साथ नेगेटिव Discussions या नेगेटिव statements जो लोग एक दूसरे को पास करते हैं उसके बारे में कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट शेयर करने वाला हूं, क्योंकि वो आपके माइंड की प्रोग्रामिंग को चेंज करेगा और आपका subconscious mind पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करने के लिए, पॉजिटिविटी को गेन करने के लिए प्रोग्राम होगा, ना कि नेगेटिव Discussions में, नेगेटिव statements में इंगेज होने के लिए। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसके पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं चाहता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें so that you can watch every video and you become the part of this Program Your Mind family. अब ध्यान से समझते हैं कि ज़्यादातर होता ऐसा है कि हम अपने माइंड में नेगेटिव चीज़ों को फीड करते रहते हैं, यानी कि ज़्यादातर लोगों का टाइम अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो न्यूज़ देखने में, न्यूज़ पढ़ने में या सोशल मीडिया को एक्सप्लोर करने में, जिसमें बहुत सारा नेगेटिव डिस्कशन हो रहा है, statements आ रहे हैं, न्यूज़ हैं या हेट स्पीचेस हैं, ऐसी चीज़ों में ज़्यादातर लोग अपना मैक्सिमम टाइम इन्वॉल्व करते हैं। अब अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो क्या हो रहा है कि आप इंफॉर्मेशन नेगेटिव अपने subconscious mind में फीड कर रहे हैं और आपका subconscious mind तीन तरह से इनपुट लेता है, मेनली विजुअल्स यानी कि इमेजेस को देख के, वीडियोस को देख के, साउंड्स यानी कि जो आवाज़ें होती हैं, और थर्ड फीलिंग्स यानी जो एक्सपीरियंसेस आप क्रिएट करते हैं या जो आप फील करते हैं। अब जब भी हम नेगेटिव जो एक्सपोजर है अगर हम उसमें चले जाते हैं, यानी कि अपने माइंड को हम Negativity से एक्सपोज करते हैं, तो होता यह है कि हमारा माइंड वहाँ से इनपुट लेना शुरू करता है। अब माइंड में अगर नेगेटिव इमेजेस हैं, नेगेटिव साउंड्स हैं और उसके कारण नेगेटिव एक्सपीरियंसेस, फीलिंग्स क्रिएट हो रही हैं, तो हमारा subconscious mind Negativity के लिए ही प्रोग्राम हो जाएगा। तो इस बात को बहुत ही ज़्यादा ध्यान से समझना है कि अगर हम अपने माइंड में ये नेगेटिव प्रोग्रामिंग डालेंगे तो होगा क्या कि अल्टीमेटली हम एक नेगेटिव इंसान बन जाएंगे, एक ऐसे पर्सन बन जाएंगे जिसके अंदर बहुत सारे नेगेटिव इमोशंस और फीलिंग्स होंगी। जो फियर है, फ्रस्ट्रेशन है, एनजाइटी है, आपको क्या लगता है ये ऑटोमेटिकली आपके अंदर आ जाती है? नहीं, इसके पीछे रीज़न है वो सारी नेगेटिव प्रोग्रामिंग जो आपने अपने माइंड के अंदर इंस्टॉल की है। तो सबसे पहले इस बात को समझना है और इसके बाद जो समझना है वो ये है कि अगर आपने नेगेटिव इनपुट तो जो लिया लिया, अगर उसके बाद अगर आप नेगेटिव Discussions करते हैं तो उसका क्या इफेक्ट होता है आपके खुद के ऊपर और सामने वाले के ऊपर। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है समझना, क्योंकि जब आप समझेंगे तभी आप इन चीज़ों से बाहर आएंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि जब आप नेगेटिव Discussions करते हैं तो सबसे ज़्यादा उसका इफेक्ट आपके ऊपर कैसे होता है। Actually जब आप नेगेटिव डिस्कशन करते हैं तो जो भी आप बोलने वाले हैं, जो भी आप शेयर करने वाले हैं, उसके पहले वो इन्फॉर्मेशन आपके माइंड के अंदर शेप लेना शुरू करती है, यानी कि वो विजुअल्स, वो ऑडियोज़, वो फीलिंग्स, वो सब आपस में कनेक्ट होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि वही तो आपको एक्सप्रेस करना है। तो यानी आपके माइंड के अंदर खुद आपने न्यूरल पाथवेज क्रिएट कर दिए नेगेटिव चीज़ों के लिए, यानी कि आपके माइंड के अंदर वो इन्फॉर्मेशन स्प्रेड थी, आपने उनके लिंक्स डेवलप कर लिया, वो लिंक्स जितने ज़्यादा स्ट्रांग होंगे उतना ही ज़्यादा स्ट्रांगली आपका माइंड नेगेटिव्स के लिए प्रोग्राम हो जाएगा। तो ये समझने की ज़रूरत है कि ऐसा नहीं है कि आप कहते हैं कि नहीं नहीं मैंने न्यूज़ देख लिया या मैंने उसके बारे में डिस्कस कर लिया, मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डेफिनेटली आपको फ़र्क पड़ता है, क्योंकि आपके माइंड के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वो कनेक्ट हो गई, और जितनी ज़्यादा वो कनेक्ट होंगी, जितनी बार आप उसको रीविजिट करेंगे, रिकॉल करेंगे, उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा उसका रजिस्ट्रेशन। और जितने स्ट्रांगली कोई भी कॉन्सेप्ट आपके माइंड के अंदर रजिस्टर्ड होगा, वैसे ही आपकी लाइफ डिज़ाइन होनी शुरू हो जाएगी, यानी कि आप ऑटोमेटिकली वैसा ही फील करना शुरू कर देंगे। आपने कई बार ऑब्जर्व किया होगा कि एक फैमिली में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन वहाँ की लेडीज़ ने सास बहू की सीरियल्स देखना शुरू कर दिए जिसमें कोई एक इंसान तो बहुत अच्छा है और बाकी सारे लोग उसके लिए षड्यंत्र कर रहे हैं। तो होता क्या है कि कुछ समय तक ये चीज़ें देखते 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 ऑटोमेटिकली वो भी ऐसा फील करना शुरू कर देती हैं कि मैं तो वो सेंट्रल कैरेक्टर हूँ जो बहुत अच्छी है और बाकी सारे लोग मिलके मेरे खिलाफ साजिश कर रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं हो रहा होता। In most of the cases ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा होता, लेकिन वैसा क्यों फील होना शुरू हो जाता है रियलिटी के जैसा? क्योंकि आपने अपने माइंड की प्रोग्रामिंग वैसी की है। तो समझिए इन चीज़ों को। अब दूसरी जो चीज़ समझनी है वो ये है कि जब आप लोगों के साथ नेगेटिव बातें शेयर करते हैं या कोई नेगेटिव स्टेटमेंट पास करते हैं, आप अपनी कंपनी में हैं और आप अपने आसपास के लोगों को या कलीग्स को कहते हैं कि हमारी कंपनी तो डाउन जा रही है, या मे बी कहीं वो श्रिंक श्रिंक तो नहीं हो रही, कहीं वो ख़त्म तो नहीं हो रही, कोलैप्स तो नहीं हो रही, या आप नेटवर्क मार्केटिंग में हैं और आप किसी लीडर के बारे में, किसी प्रोडक्ट के बारे में कुछ नेगेटिव अपने डाउनलाइंस के साथ या क्रॉस लाइंस के साथ शेयर कर देते हैं, या मे बी आप अपनी फैमिली में अपने एल्डर्स के बारे में कुछ नेगेटिव स्टेटमेंट पास कर देते हैं, कोई नेगेटिव चीज़ें शेयर कर देते हैं, तो पता है क्या होता है? हो सकता है कि आज आपने तो बहुत कैजुअली किसी बात को कह दिया, लेकिन आपके लिए वो कैजुअल था, दूसरे के लिए वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हो सकता है आप उसके लिए सिग्निफिकेंट पर्सन हो, हो सकता है आप उसके लिए ट्रस्टवर्दी पर्सन हो, या हो सकता है कि उस समय उसका कॉन्शियस माइंड इतना लॉजिक ना लगे और, और लगाए और जो भी आप कह रहे हैं वो उसके सबकॉन्शियस माइंड में चला जाए। तो होता ये है, इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल शेयर करता हूँ आपसे कि कई बार आपने ऑब्जर्व किया होगा कि कोई कपड़ा जो आपने नया खरीदा है, अगर वो कलर छोड़ता है तो वो दूसरे कपड़ों पे कलर चिपक जाता है, यानी कि वो दूसरे कपड़ों को डाई कर देता है, कलर कर देता है, या उस पर कुछ पैचेस लगा देता है। अब जिस कपड़े पे वो ओरिजिनली कलर लगा था उसको तो उस कलर ने छोड़ दिया, लेकिन दूसरे पे जाके चिपक गया और दूसरे से फिर वो कलर को निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। इन द सेम वे जब आप नेगेटिव statements पास करते हैं तो हो सकता है कि आप तो उस Negativity से बाहर आ जाएं आसानी से, आज आपका पॉइंट ऑफ व्यू एक्स है, कल वाई हो जाएगा, आपकी थिंकिंग चेंज हो जाएगी, लेकिन जिसके साथ आपने वो पॉइंट ऑफ व्यू शेयर किया है उसके ऊपर जो Negativity चिपक गई उससे बाहर निकलना कई बार उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाता है, और लाइफ में वो कोई एक नेगेटिव टर्न दे सकता है उनको। तो इन चीज़ों को समझना है आपको। तो नेगेटिव Discussions, नेगेटिव statements, इन सारी चीज़ों से आप अपने आप को प्रोटेक्ट करना शुरू करिए। अगर हो सके तो आप नेगेटिव इन्फॉर्मेशन का इनपुट पूरी तरीके से बंद कर दीजिए। मैं आपको अपने बारे में कुछ चीज़ें बताता हूँ। मुझे लगता है कि शायद 15 इयर्स और मोर हो चुके हैं कि जब से मैंने टीवी पे न्यूज़ वगैरह देखा। बीच में कोरोना टाइम था तो थोड़े से अपडेट के लिए मैंने कुछ चीज़ें देखी थी, समझने की कोशिश की थी, लेकिन मुझे समझ आया कि जितनी रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है उससे बहुत ज़्यादा इररेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है, तो मैंने वो बहुत जल्दी बंद कर दिया कुछ ही दिन देखने के बाद। तो मेरी लाइफ में ऑलमोस्ट 15 इयर्स या शायद उससे ज़्यादा हो चुके हैं मुझे न्यूज़ को देखे, न्यूज़ को पढ़े। मेरे घर में कोई न्यूज़पेपर नहीं आता और कई बार लोगों को बहुत स्ट्रेंज लगता है, लेकिन मेरे घर में खुशियाँ बहुत है, यानी कि मेरा स्टेट ऑफ माइंड पीसफुल बहुत है। वो मुझे सब कुछ जो सारी दुनिया में जो बवाल चल रहा है, जो Negativity चल रही है, मुझे उसके बारे में नहीं पता। अगर मुझे पता भी होती होता तो मैं क्या डिफरेंस क्रिएट कर देता? Hardly any difference I would have created. तो मैंने अपने आप को प्रोटेक्ट किया, उससे मेरा माइंड, मेरा थॉट प्रोसेस सही ट्रैक पे है और मैं अपनी ज़िंदगी में प्रोडक्टिव और रेलिवेंट चीज़ें कर रहा हूँ। वैसा ही आप कर सकते हैं। अब हो सकता है कुछ लोगों के माइंड में सवाल आए कि सर हम तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या मे बी I A S, P C S या किसी ऐसी चीज़ की सिविल सर्विसेज की, की प्रिपरेशन कर रहे हैं और वहाँ तो करंट अफेयर्स का पता होना ज़रूरी है। डेफिनेटली वहाँ पे ज़रूरी है, तो वहाँ पे आप उन चीज़ों को स्टडी करिए, लेकिन बहुत ज़्यादा डिटेल्स में मत जाइए कि कहीं कुछ अगर नेगेटिव हो गया है तो उसको पूरा मैं एक्सप्लोर करके ही मानूंगा या मानूंगी, क्योंकि वो आपके माइंड को नेगेटिवली प्रोग्राम करता है। इन बातों को समझना शुरू करिए, अप्लाई करना शुरू करिए, राइट? और फिर आप देखिएगा कि आपकी ज़िंदगी में कितना बड़ा पॉजिटिव चेंज आएगा। मैं ये सारी चीज़ें साइंस बेस्ड कह रहा हूँ, इसके बैकग्राउंड में वो साइंस वर्क करता है जिसे न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग कहते हैं, जिसके ऊपर मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं। आप Online Courses के थ्रू भी उस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। तो बहुत कुछ है जिसके थ्रू आपको अपने माइंड को अपग्रेड करना चाहिए। मैं बहुत दिल से बातें करता हूँ आपके साथ, मेरे पास स्क्रिप्टेड वीडियोस नहीं होती हैं, कोई टॉपिक होता है जिसको मैं डिसाइड करता हूँ कि आज इस टॉपिक पे आपके साथ बात करूँगा, आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूँगा, और वो मैं दिल से करता हूँ। और मुझे लगता है, मुझे ऐसा फील होता है कि वो कहीं ना कहीं आपको टच करता होगा, कहीं ना कहीं एक डिफरेंस क्रिएट करता होगा आपकी ज़िंदगी में, राइट? तो इन सारी चीज़ों को समझिए और अप्लाई करना शुरू करिए। और आज मुझे कमेंट करके बताइए कि what you learn out of this video today, आज इस वीडियो से आपने क्या लर्न किया। और इस वीडियो को आप उन लोगों के साथ शेयर करिए जिनकी आप केयर करते हैं, जिनको आप Negativity से बचाना चाहते हैं या पॉजिटिव डायरेक्शन में उनको पुल करना चाहते हैं, पुश करना चाहते हैं, right? And live the life that you deserve. I will see you in the next video.